हरदोई के बिलग्राम कोतवाली क्षेत्र में पुलिस और स्वाट टीम की बदमाशों से मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ जरौली निवेदा मोड़ पर हुई। पुलिस को मुखबिरों से सूचना मिली कि कुछ बदमाश कहीं अपराध करने की योजना बना रहे हैं, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुँची और बदमाशों ने गोलीबारी शुरू कर दी, जिसके बाद पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग की।
आज थाना बिलग्राम के जरौली नेवादा रोड पर अंजुमन से आगे बाग के पास जो है बदमाशों और पुलिस के बीच में मुठभेड़ हुई है, जिसमें बिलग्राम स्वाट टीम और मल्लावा की पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में एक बदमाश घायल हुआ है। एक बदमाश मौके पर पकड़ा गया है तथा तीन अन्य उसके साथी जो है वो जो दूसरी मोटरसाइकिल पर सवार थे वो भागने में सफल रहे हैं। इस बदमाश के बाएं पैर में चोट लगी है, जिसका नाम डीके उर्फ अखिलेश पुत्र राजेंद्र निवासी कैथोलिया है। इसके विरुद्ध कुल आठ अभियोग पंजीकृत थे। लूट के, जानलेवा हमलों के और गैंगस्टर एक्ट के दो अभियोग पूर्व से पंजीकृत थे।
इस मुठभेड़ में पुलिस ने पच्चीस हजार के इनामी बदमाश समेत तीन लोगों को गिरफ्तार किया है, जबकि तीन बदमाश फरार होने में कामयाब रहे। हरदोई से आशीष द्विवेदी की रिपोर्ट।